हेलो दोस्तों, एक बार फिर से हमारे Tiptop classes में दोस्तों मैं विनय सिंह आपका स्वागत करता हूँ। आज का सेशन बड़ा ही लाजवाब होने वाला है। दोस्तों आज का जो सेशन है वो है हिंदी का। हिंदी में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं ये मैं आपको बता दूँ। तो हिंदी में जो हम पढ़ेंगे वो आज हम कवियों के बारे में पढ़ेंगे कि कौन-कौन से कवि किस युग से संबंधित हैं, किस काल से संबंधित हैं, ऐसा हम आज अपने वीडियो में पढ़ने वाले हैं। और इसके बाद हम फिर साहित्य का इतिहास जो जो पूछा जाता है आपके एग्ज़ाम में वो पढ़ेंगे। तो दोस्तों कैसे पढ़ना है मैं आपको ये भी बता दूँ कि एक गजब की ट्रिक लेके आया हूँ मैं आपके सामने, ठीक है। तो पूरा वीडियो आप देखिएगा, कौन से जो है कौन से युग में कौन से कवि आएंगे और कैसे उनको लर्न करना है, आज हम अपनी वीडियो में ये आपको सिखाएंगे। इसको आप जो है अच्छे से सीखिएगा, पूरा वीडियो लास्ट तक देखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों अपने ग्रुप में, अपने फ्रेंड सर्कल में वीडियो को शेयर ज़रूर कर दिया करिए। और जो भी हमारे जो भी हमारे नए यूज़र्स हैं जो हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर उन्होंने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए हम देखते हैं, अपना सेशन स्टार्ट करते हैं आज का। तो दोस्तों यहाँ पे आप देखिए कि हमको पढ़ना क्या-क्या है। पहले तो पढ़ना है, हम पहले डिस्कस करेंगे आदिकाल के कवि के बारे में, फिर भक्तिकाल के कवि के बारे में डिस्कस करेंगे, उसके बाद अगला होगा हमारा रीतिकाल, फिर भारतेंदु युग के कवि जिनके बारे में हम बात करेंगे, फिर आपका द्विवेदी युग आएगा, फिर छायावादी युग आएगा और प्रगतिवादी युग। ये जो हैं ये हमारे पूरे आपको क्या करने हैं, इनके बारे में डिस्कस करना है और इनको अच्छे से क्या करना है, पढ़ना है। तो दोस्तों इसके आगे हम पहला जो है वो आदिकाल के कवि हम ले। तो दोस्तों स्क्रीन पे आप देख रहे होंगे आदिकाल के कवि के बारे में। तो आदिकाल के कवि के बारे में जो ये रेड कलर का आपको दिख रहा है, ये रेड कलर का पोर्शन जो है ये इधर वाले, ये आपके जो है ये आपके कवि हैं, जो जो कवि आपके आदिकाल में आए हैं। और ये जो ग्रीन कलर का आपको यहाँ पे दिख रहा है, ये ग्रीन कलर का ये मेरी ट्रिक है। तो इसको आप कैसे याद करेंगे? आदिकाल में आपसे क्वेश्चन पूछता है, आजकल कोई भी एग्जाम आप दे रहे होगे, चाहे वो Upsc का हो या टेट हो या सुपर टेट हो, कोई भी एग्जाम अगर जहाँ भी हिंदी आपकी पूछी जानी है तो दोस्तों वहाँ पे हर हिंदी के एग्ज़ाम में आपके एक से दो क्वेश्चन आपको जो है यहाँ से आपको मिलना ही है। और क्वेश्चन कैसे आता है उसमें पता चला आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपसे पूछ रहा है आदिकाल के कवि कौन है। तो आदिकाल के कवि जो है उसमें से एक ऑप्शन आपका ऐसा होगा जो आपका सही आंसर होगा, बाकी तीन आपके आपके ऑब्जेक्टिव आंसर में ऐसे दिए गए होंगे जो किसी और कवि से संबंधित कवि जो है और युग से संबंधित कवि वहाँ पे आपको दिए गए होंगे। तो आपको सही आंसर वहाँ पे ढूंढना है और टिक करना है। तो दोस्तों इसके लिए हमने एक आसान सी ट्रिक बनाई है, वो आपको यहाँ पे मैं बताऊंगा। तो आपको आदिकाल के कवि पढ़ना है कि आदिकाल के कवि में कौन-कौन आता है। तो आप पहले देखिए हमारे जो सबसे बढ़िया ट्रिकी है, तो पहले तो हम देख लेते हैं आदिकाल का जो काल है वो उसका टाइम ड्यूरेशन क्या है। तो ये जो इसका टाइम ड्यूरेशन है वन ज़ीरो फिफ्टी से लेके वन ज़ीरो फिफ्टी से लेके thirteen one three seven five, मतलब एक हज़ार पचास से लेके तेरह सौ पचहत्तर ईस्वी तक जो आपका था वो आदिकाल का युग था। जो आपका आदिकाल युग जो स्टार्ट हुआ वो 1050 से लेके 1375 ईस्वी तक था। तो सबसे पहले क्या हुआ कि हम यहाँ पे बात करते हैं कि इसके जो मेन इसमें कवि कौन-कौन से हैं। तो पहली जो ट्रिक है हमारी वो है अमीर चंद विद्या नाले में जागिरी। ट्रिक क्या है दोस्तों? अमीर चंद विद्या नाले में जागिरी। आप इसको देखिए, ये पूरा वीडियो देखिएगा और इसको कहीं नोट डाउन भी कर लीजिएगा। जब तक नोट नहीं करेंगे आप बिल्कुल सीख नहीं सकते, क्योंकि इसको जब आप अच्छे से नोट करोगे, समझोगे, तभी ये आपका जो है अच्छे से संभव हो पाएगा कि आपको अच्छे से लर्न हो सके। तो हमने क्या बताया, आदिकाल के कवि की जो ट्रिक थी वो क्या थी, अमीर चंद विद्या नाले में जागिरी। तो अमीर से हो गया आपका अमीर खुसरो। अमीर से दोस्तों क्या हो गया आपका, अमीर से हो गया आपका अमीर खुसरो। और उसके बाद आगे है चंद, आगे आपका दिया गया है चंद, तो चंद से हो गया आपका चंद बरदाई। ध्यान से देखिएगा, चंद से क्या हो गया आपका चंद बरदाई, और विद्या से आपका हो गया विद्यापति। चंद से हो गया आपका चंद बरदाई, विद्या से क्या हो गया, ये आपका हो गया विद्यापति। फिर कह रहा है नाले में, नाले में आपका यहाँ से हो जाएगा नरपति नाल, ये यहाँ से क्या हो जाएगा आपका नरपति नाल। फिर कह रहा है जागिरी, जागिरी का यहाँ पे हो जाएगा जगनिक। तो दोस्तों जो आपके आदिकाल के कवि हैं इसमें कौन-कौन से आते हैं आपके, एक तो अमीर खुसरो हो गया, दूसरे आपके चंद बरदाई हो गया, तीसरे आपके विद्यापति हो गया, चौथा आपका नरपत नाल हो गया और आपका पांचवा जगनिक हो गया। अगर ये कवि कहीं भी आपको दिए गए हों और पूछे आदिकाल के कवि कौन है, तो आप आराम से ढूंढ लोगे कि आदिकाल के अभी कवि के लिए आपको कौन सी ट्रिक बताई मैंने, अमीर चंद विद्या नाले में जागिरी। अमीर चंद जो है विद्या नाले में जागिरी। इसके बाद दोस्तों हम अगला युग देख लेते हैं। अगला जो हमारा युग है वो है भक्तिकाल के प्रमुख कवि। अभी हम यहाँ पे भक्तिकाल के जो प्रमुख कवि हैं उनके बारे में बात करेंगे। तो इसका पहले बात करने से पहले हम इसका टाइम ड्यूरेशन देख लेते हैं। ये जो है इसका टाइम ड्यूरेशन क्या है, ये है 1375 से 1700, मतलब 1375 से 1700, 1375 से क्या है 1700 तक क्या है, 1700 ईस्वी तक ये आपका भक्तिकाल जो यहाँ पे स्टार्ट हुआ। यहाँ पे इसके बीच का जो टाइम ड्यूरेशन है वो 1375 से 1700 ईस्वी तक है। अब इसमें कौन-कौन से आते हैं, इसमें जो देखिए इसमें आपके आते हैं, देखिए तुलसी और मीरा रहीम दास की, तुलसी और मीरा रहीम दास की कब्र में सूरजमुखी का रस जलाती हैं। क्या है, तुलसी और मीरा रहीम दास की कब्र में सूरजमुखी का रस जलाती हैं। तो तुलसी और मीरा, तुलसी के से सिंपल है आपका हो जाएगा तुलसी, ठीक है, यहाँ पे तुलसी दिया गया है। और फिर कह रहा है मीरा, तो मीरा में आपका सीधे सीधे मीरा हो जाएगा। फिर रहीम आपका रहीम आ जाएगा। यहाँ पे दास दिया गया है, तो दास एक तो आपके तुलसीदास हो गए, तो तुलसीदास तो पहले से इंक्लूड हो रखा है यहाँ पे, लेकिन जो आपका दूसरे आएंगे वो दास आएंगे, रैदास आएंगे। यहाँ पे जो रैदास जी हैं वो यहाँ पे आएंगे। फिर कब्र में, कब्र से हो गया आपका कबीर, कब्र से क्या हो गया आपका कबीर हो गया, और सूरजमुखी से हो गया आपका सूरदास।
सूरजमुखी से क्या हो गया आपका? सूरदास हो गया। और रस का हो गया रसखान, रस का क्या हो गया दोस्तों? रसखान हो गया। और जलाती हैं से हो जाएगा आपका जायसी। तो यहाँ पे ट्रिक हमारी क्या बन गई? तुलसी और मीरा रहीम दास की कब्र में सूरजमुखी का रस जलाती हैं। सूरजमुखी का क्या है? रस जलाती हैं। भक्तिकाल के ये कवि हैं और भक्तिकाल के कवि का जो टाइम ड्यूरेशन मैंने बताया था वो क्या बताया था? 1375 से सेवेंटी, सत्रह सौ, सत, सेवनटीन हंड्रेड, ठीक है। ये क्या हो गया इसका टाइम ड्यूरेशन हो गया। तो दोस्तों इसके बाद हम अगला बात करते हैं। अगला आपका आता है रीतिकाल के प्रमुख कवि। रीतिकाल के प्रमुख कवि। अब रीतिकाल के प्रमुख कवि का टाइम ड्यूरेशन क्या होगा, यहाँ पे क्वेश्चन हमारा ये है। तो दोस्तों रीतिकाल के जो टाइम ड्यूरेशन होगा वो मैं बताऊंगा नहीं, उसको आपको क्या करना है, कमेंट बॉक्स में ढूंढ के आपको कमेंट करना है, ठीक है। ये आपका होमवर्क रहेगा। रीतिकाल का जो टाइम ड्यूरेशन होगा वो दोस्तों क्या करना है, आपको खुद से दे, जो है सर्च करना है और आपको कमेंट बॉक्स में क्या करना है, मैसेज करना है। इसका टाइम ड्यूरेशन आपको जो है कमेंट बॉक्स में मैसेज करना है। जिसको भी पता है जिसको नहीं भी पता है आप उसको मैसेज करिएगा, मैं इसका एग्जैक्ट टाइम ड्यूरेशन आपको कमेंट बॉक्स में बता दूंगा। तो देखते हैं यहाँ पे जो मेन आपके कवि आते हैं वो कौन-कौन से आते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो कवि आते हैं, ट्रिक हमारी क्या है, तो पहले ट्रिक है भिखारी दास के सेना ने, भिखारी दास के सेना ने बिहारी दास को भूखा मारकर आनंद लिया। कह रहा है भिखारी दास के सेना ने बिहारी दास को, कह रहा है भिखारी दास के सेना ने बिहारी दास को भूखा मारकर आनंद लिया। ये हमारी क्या हो गई, ये यहाँ पे हमारी ट्रिक हो गई दोस्तों। ये क्या हो गई हमारी, ये ट्रिक हो गई। और इसी ट्रिक के साथ हमारा बनता क्या है, भिखारी दास। तो भिखारी दास आपके खुद जो है एक कवि हैं और ये कहाँ के किसके कवि हैं, रीतिकाल युग के कवि हैं। भिखारी दास के भिखारी दास हो गया। फिर कह रहा सेना ने, तो सेना से आपका हो जाएगा सेनापति। सेना ने से आपका क्या हो जाएगा, सेनापति हो जाएगा। बिहारी आपका सीधे सीधे दिया गया है, बिहारी हो जाएगा। यहाँ पे अगर दास की बात करते हैं, यहाँ पे जो दास आएगा वो हो जाएंगे आपके केशव दास। यहाँ पे जो आपका दास आएगा वो हो जाएंगे केशव दास। फिर यहाँ पे कह रहा भूखा, तो भूखा से हो जाएंगे भूषण। और मारकर, तो मारकर से आपका समझा, ये लास्ट का वर्ड देखिए, ये मारकर से और ये मारकर से हो जाएगा पद्माकर। ये क्या हो जाएगा आपका पद्माकर। और आनंद लिया, आनंद से हो जाएगा आपका घनानंद। आनंद से क्या हो जाएगा दोस्तों, तो घनानंद। उम्मीद है कि ये चीज़ आपको बड़ा ही दिलचस्प लगा होगा और आपको अच्छे से समझ में आया होगा दोस्तों। फिर हम आगे इसके आगे बात करते हैं कि इसके आगे आपके कौन है। तो इसके बाद आपका स्टार्ट होता है आधुनिक काल, ठीक है। इसके बाद आपका आधुनिक काल स्टार्ट होगा जिसको हम गद्यकाल भी बोलते हैं। इसका टाइम ड्यूरेशन देखते हैं। इसका टाइम ड्यूरेशन यहाँ पे दिया गया है भारतेंदु युग। पहले तो हम बात करते हैं भारतेंदु युग की। भारतेंदु युग का टाइम ड्यूरेशन क्या है, तो टाइम ड्यूरेशन यहाँ पे एक एक करके हम पढ़ लेते हैं। उसके बाद फिर इसके अंतर्गत जो भी आपके राइटर होंगे, ठीक है, जो भी आपके मेन मेन राइटर होंगे हम उनके भी बारे में बात करते रहेंगे। देखिए जैसे क्या है, भारतेंदु युग है, तो भारतेंदु युग का टाइम ड्यूरेशन क्या है, 1850 से 1900 ईस्वी तक। मतलब जो 50 ईयर्स के बीच, 1850 से 1900 के बीच में जो आपका चला वो था भारतेंदु युग। फिर आपका द्विवेदी युग आ गया। सेकंड आपका कौन सा आ गया, द्विवेदी युग आ गया। टाइम ड्यूरेशन याद करके रखिएगा, यहाँ से टाइम ड्यूरेशन के लिए भी एक क्वेश्चन पूछा जाता है कोई भी अगर आप एग्जाम देते हैं तो। 1900 से 1920 ईस्वी, ठीक है, 1900 से क्या हो जाएगा, 1920 ईस्वी। फिर आपका आ जाएगा छायावादी युग। छायावादी युग, तो छायावादी युग क्या होगा, छायावादी युग में देखिए 1920 से 1936 ईस्वी, 1920 से क्या हो जाएगा, 1936 ईस्वी। फिर आपका आ जाएगा प्रगतिवादी युग। तो प्रगतिवादी युग में आपका जो टाइम ड्यूरेशन है 1936 से 1943 ईस्वी। फिर आपका आ गया प्रयोगवाद युग। तो प्रयोगवाद युग जो है वो 1943 से 1950 ईस्वी तक होगा। फिर यहाँ पे लास्ट में छठा युग दिया हुआ है नई कविता, जो इस समय चल रहा है 1950 से अब तक, 1950 से अब तक। ये आप जो है अच्छे से आप इसको लर्न कर लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैंने इसको हटा दिया है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। स्क्रीनशॉट के बाद फिर हम आगे पढ़ते हैं अपना भारतेंदु युग। आगे जो हम पढ़ेंगे वो सबसे पहले युग है, वो है हमारा भारतेंदु युग। अब भारतेंदु युग में ट्रिक क्या है ये देखिए, यहाँ पे ट्रिक, ट्रिक क्या है हमारी, यहाँ पे ट्रिक है भारत दत्त जग का स्वामी है। भारत दत्त क्या है, जग का स्वामी है। ये दोस्तों यहाँ पे हमारी ग्रीन कलर से ट्रिक दी हुई है। अब भारत दत्त जग का स्वामी है, इसका पूरा देखते हैं क्या होता है। भारत से क्या हो गया, भारतेंदु हरिश्चंद्र, ठीक है, भारतेंदु युग है तो भारत, भारतेंदु की अगर बात कर दें तो हम सीधे कहेंगे भारतेंदु युग से संबंधित हैं। ये जो कवि हैं ये किससे संबंधित हैं, तो ये भारतेंदु युग से संबंधित हैं। सेकंड आपका आ जाएगा अंबिका दत्त व्यास। दत्त की बात कर रहा है, भारत दत्त जग का स्वामी है, तो दत्त से आपका हो गया अंबिका दास, अंबिका दत्त व्यास। फिर कह रहा है जग का, तो जग से हो गया आपका जगमोहन सिंह। जग से क्या हो गया आपका, जगमोहन सिंह हो गया। फिर कह रहा है स्वामी है, तो स्वामी से हो जाएगा आपका राधाचरण गोस्वामी। राधाचरण क्या हो जाएगा, राधाचरण गोस्वामी हो जाएगा। फिर आगे हम बात करते हैं, आगे है आपका द्विवेदी युग के कवि। अब द्विवेदी युग के कवि की हम बात कर रहे हैं तो द्विवेदी युग में जो कौन-कौन से कवि आएंगे वो हम देखते हैं। ये ट्रिक है आपकी, अयोध्या की शरण में, अयोध्या की शरण में मिला माखन और महाप्रसाद। अयोध्या की शरण में क्या मिला दोस्तों, अयोध्या की शरण में मिला माखन और महाप्रसाद। तो अयोध्या से हो गया आपका अयोध्या सिंह उपाध्याय, अयोध्या सिंह उपाध्याय। शरण में क्या होगा, शरण में हो जाएगा आपका मैथिली शरण गुप्त। शरण में क्या हो जाएगा आपका मैथिली शरण गुप्त। फिर कह रहा है माखन और माखनलाल चतुर्वेदी। माखन क्या है, माखन हो जाएगा माखनलाल चतुर्वेदी। यहाँ पे आपका दिया है महाप्रसाद, तो महाप्रसाद हो जाएगा महावीर प्रसाद द्विवेदी। महाप्रसाद से क्या होगा आपका महावीर प्रसाद द्विवेदी। फिर आगे हम नया पढ़ते हैं छायावादी युग। तो छायावादी युग के कवि जो हैं वो देखते हैं और इसकी ट्रिक देखते हैं। तो पहला तो इसमें हो गया महादेवी वर्मा।
पहला क्या हो गया दोस्तों, यहाँ पे हो गया आपका महादेवी वर्मा। ट्रिक कहती है आपकी महादेवी शंकर, महादेवी शंकर और राम ने सुमित्रा को सूर्य की छाया में आशीर्वाद दिया। महादेवी शंकर और राम ने सुमित्रा को सूर्य की छाया में आशीर्वाद दिया। सूर्य की छाया में क्या किया, आशीर्वाद दिया। और आशीर्वाद दिया, ये देखिए तो सबसे पहले यहाँ पे क्या होगा आपका महादेवी वर्मा। पहले जो महादेवी है ये हो जाएगा आपका महादेवी, शंकर से हो जाएगा आपका जयशंकर प्रसाद, और राम ने, राम से हो जाएगा राम कुमार वर्मा। राम ने क्या है, ये हो जाएगा आपका राम कुमार वर्मा। फिर सुमित्रा को, तो सुमित्रा को हो जाएगा सुमित्रा नंदन पंत। सुमित्रा को क्या होगा, सुमित्रा नंदन पंत। और कह रहा है सूर्य की छाया में आशीर्वाद दिया, तो सूर्य की हो जाएगा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। और छाया में आशीर्वाद दिया, इस छाया का मतलब ही है कि ये जो आपका युग है वो कौन सा है, छायावादी युग है। ये कौन सा है, तो ये छाया से ही यहाँ पे रिलेटेड हो जाएगा, छायावादी युग। फिर दोस्तों हम आगे देखते हैं, फिर ये आपका है प्रगतिवादी युग के कवि। प्रगतिवादी युग के कवि, तो इसमें ट्रिक क्या है कहती, इसमें कह रहा है राघव की सुमित्रा को केदारनाथ के निराले शिव के नाग ने, नाग ने, आगे देखते हैं आगे क्या है, गति से काटा। नाग ने क्या किया, राघव की सुमित्रा को केदारनाथ के निराले शिव के नाग ने गति से काटा। तो पहला क्या था आपका, राघव था, और राघव में आपका क्या हो जाएगा, राघव में हो जाएगा रांगेय राघव। पहला आपका क्या था, रांगेय राघव, ठीक है। सुमित्रा को, तो ये सुमित्रा नंदन पंत हो गया, यहाँ पे सुमित्रा को क्या हो जाएगा, सुमित्रा नंदन पंत। फिर कह रहा केदारनाथ के, तो केदारनाथ अग्रवाल हो गया। फिर निराले की बात कर रहा है तो निराले से हो जाएगा आपका सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। फिर कह रहा शिव के, तो शिव से हो जाएगा आपके शिव मंगल सिंह सुमन, शिव मंगल सिंह सुमन। फिर आगे कह रहा है नाग ने गति से काटा, तो नाग ने क्या हो जाएगा, नागार्जुन हो जाएगा। गति से काटे का हो जाएगा प्रगतिवाद। गति से काटे का मतलब क्या है, प्रगतिवाद, ठीक है। ये प्रगतिवाद के कवि हो गए। फिर आगे हम देखते हैं ट्रिक के साथ जो आपके प्रयोगवाद के कवि हैं। प्रगतिवाद के बाद आपका आ गया प्रयोगवाद, ठीक है। प्रयोगवाद में पहला क्या है, भारत में मेहनत और प्रयोग कर, भारत में मेहनत और प्रयोग कर अज्ञेय और सक्सेना धर्मवीर को गिराकर मुक्त हैं। भारत में मेहनत कर अज्ञेय और जो है अज्ञेय और सक्सेना धर्मवीर को गिराकर मुक्त हैं। तो भारत में की बात कर रहा है तो ये हो जाएगा भारत भूषण अग्रवाल। भारत भूषण क्या हो जाएगा, अग्रवाल हो जाएगा। फिर कह रहा है मेहनत और मेहनत से क्या हो जाएगा, नरेश मेहता। मेहनत से क्या होगा, नरेश मेहता हो जाएगा। प्रयोग कर हो जाएगा आपका प्रयोगवाद। प्रयोग कर क्या हो जाएगा आपका, प्रयोगवाद हो जाएगा। अज्ञेय और तो अज्ञेय हो जाएगा। सक्सेना, सक्सेना से हो जाएगा आपका सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। फिर कह रहा धर्मवीर को, तो ये धर्मवीर भारती हो गया। फिर गिरा कर, तो गिरिजा कुमार माथुर मुक्त हैं, तो ये आपका नाइन वाला हो जाएगा मुक्तिबोध। नाइन वाला क्या हो जाएगा? मुक्त हो जाएगा, मुक्तिबोध हो जाएगा। दोस्तों अब इसके बाद लास्ट वाला आपका आता है कि जो नई कविता के प्रमुख कवि हैं, नई कविता के प्रमुख कवि के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे। देखते हैं ये क्या बोलता है। ये कह रहा है श्रीकांत ने दुष्यंत को जगदीश और नारायण की वीरता की भावनात्मक कविता सुनाई। ये क्या हो गया? ये नई कविता के प्रमुख कवि हैं। कौन कौन से हैं? पहला है श्रीकांत ने दुष्यंत को जगदीश और नारायण की वीरता की भावनात्मक कविता सुनाई। तो श्रीकांत से हो गया श्रीकांत वर्मा, दुष्यंत को है तो दुष्यंत कुमार, जगदीश और नारायण की तो जगदीश गुप्ता, नारायण से होगा कुंवर नारायण, और वीरता की तो ये वीरता से आपका हो जाएगा रघुवीर। वीरता से क्या हो जाएगा? ये वीर यहाँ पे आ रहा है तो ये हो जाएगा वीरता से रघुवीर हो जाएगा, रघुवीर, रघुवीर सहाय। फिर ये क्या है? भावनात्मक, तो भावनात्मक से होगा भवानी प्रसाद, और कविता सुनाई, कविता से आपका नई कविता हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद है आज का सेशन आपके लिए बहुत ही दिलचस्प रहा होगा, आपको पूरा क्लियर हुआ होगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिए, डिस्क्रिप्शन में हम लिंक प्रोवाइड कराएंगे जहां से आपको इसकी Pdf मिल जाएगी, और साथ में आपको जो मेरा चैनल है उससे रिलेटेड और जो हमारी जो हिंदी की क्लासेस हुई हैं वो भी आप देख सकते हैं, उसको भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड लिंक प्रोवाइड करा दूंगा। और दोस्तों नए यूज़र्स हैं जिन्होंने अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करिए और अपने कॉन्टैक्ट में दोस्तों शेयर ज़रूर करिए। अगर कोई भी समस्या, किसी भी चीज़ से समस्या, कोई भी प्रॉब्लम होती है तो कमेंट बॉक्स में आप मुझे ज़रूर मैसेज करिएगा। आज के लिए इतना ही, thank you दोस्तों।